Hello friends, welcome to MS Study Guru. आज की इस वीडियो में जो यूजीसी ने academic calendar and new guidelines जारी की हैं उसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बातें इस वीडियो में हम देखेंगे, ठीक है। तो ये जो पीडीएफ है यूजीसी की गाइडलाइंस है, देखो ACADEMIC CALENDAR जो न्यू लॉन्च किया है अप्रैल 2020 को, ये ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अप्रैल को ये जारी हुआ है, ठीक है। तो इसमें हम देखेंगे जो भी ग्रेजुएशन एंड पोस्ट ग्रेजुएशन के स्टूडेंट्स हैं उनके एग्ज़ाम्स वगैरह कब होने हैं, न्यू सेशन कब शुरू होना है, इसके बारे में सारी गाइडलाइंस दी हैं यूजीसी ने, ठीक है। तो आप ये सारी पीडीएफ को अच्छे से पढ़ सकते हैं, इसमें बहुत सारे आपके डाउट्स जो हैं वो क्लियर होंगे। मैं आपको यहाँ पे मेन मेन बातें जो है बता रही हूँ कि इसमें एक तो ये चीज़ बोली गई है कि जो भी यूनिवर्सिटीज़ ने एग्ज़ाम कंडक्ट करना है उन्हें सोशल डिस्टेंसिंग के प्रोटोकॉल का ध्यान में ज़रूर रखना है। उनकी मर्जी है, वो जो यूनिवर्सिटी है वो अपनी इच्छा के अनुसार ऑनलाइन या ऑफलाइन मोड से भी एग्ज़ाम जो है वो कंडक्ट कर सकती है। एंड यहाँ पे ये भी बोला गया है कि ऐसा भी यूनिवर्सिटी कर सकती है कि जो एग्ज़ाम है उसे फिफ्टी मार्क्स का कर दिया जाए। इससे क्या होगा कि टाइम कम लगेगा एग्ज़ाम में, तो फिफ्टी मार्क्स का जो है एग्ज़ाम कंडक्ट कर दिया जाए और बाकी के जो फिफ्टी मार्क्स हैं वो प्रीवियस सेमेस्टर की परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंगली स्टूडेंट्स को दिए जाएं, ग्रांट किए जाएं। तो इस तरह से भी यूनिवर्सिटी कर सकती है अपनी इच्छा के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो इसके, इसके अलावा जो इम्पोर्टेंट डेट्स हैं वो देखते हैं हम, ACADEMIC CALENDAR की डेट्स देखो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो एग्जामिनेशंस हैं वो कंडक्ट कब होने हैं, टर्मिनल सेमेस्टर, इंटरमीडिएट सेमेस्टर की डेट्स देख सकते हैं, डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट देख सकते हैं। अब जो न्यू सेमेस्टर आएगा, ठीक है, जो न्यू सेमेस्टर आएगा वो कब, उसकी क्लासेस कब शुरू होंगी, ये यहाँ पे देखो आप, commencement of classes students of second and third year. जो भी सेकंड एंड थर्ड ईयर के स्टूडेंट्स हैं उनकी क्लासेस फर्स्ट ऑफ अगस्त को शुरू होंगी, ठीक है। एंड जो फ्रेश बैच है, न्यू एडमिशन्स जो हैं वो फर्स्ट ऑफ सितंबर से होंगी। तो ये देखिए आप यहाँ पे। और जो इनके एग्ज़ाम्स हैं, जो एग्ज़ाम्स पहले नवंबर दिसंबर में हुआ करते थे ना, फर्स्ट सेमेस्टर का एग्ज़ाम पहले नवंबर दिसंबर में होता था, तो वो अभी डिले होके जनवरी में चला गया है, first of January two thousand twenty one to twenty five of January, ठीक है। तो ये डेट बढ़ा दी गई है। उसके अलावा commencement of class for even semester, अब जो आगे इवन सेमेस्टर है मतलब सेकंड सेमेस्टर आएगा, उसकी जो क्लासेस हैं वो कंडक्ट कब होंगी, ट्वेंटी सेवन्थ को कंडक्ट होंगी, ठीक है, twenty seventh of January two thousand twenty one, ठीक है। तो ये सारा आगे शेड्यूल बताया है कि उनकी क्लासेस का डिस्पर्सल कब होगा, उनके एग्जामिनेशंस कब कंडक्ट होंगे, जो आने वाला सेशन है, समर वेकेशंस कब है, उनको commencement of next academic session कब होगा। तो ये सब कुछ डिले हो गया है। एक्चुअल ये न्यू एकेडमिक सेशन जो था ये जुलाई में कंडक्ट होता था, लेकिन कोविड नाइन्टीन के तहत ये सब कुछ डिले हो गया, अगस्त तक पहुंच गया है। न्यू एडमिशन जो है सितंबर तक पहुंच गई हैं, ठीक है। तो ये न्यू गाइडलाइंस हैं जो यूजीसी ने की हैं, जारी की हैं। और इसमें से सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ वही उसने बोली है कि यूनिवर्सिटीज़ ने जो भी एग्ज़ाम कंडक्ट करने हैं या क्लासेस लगानी है उसमें सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखा जाए। ऐसा भी किया जाए कि काफ़ी जो सिलेबस है वो ऑनलाइन मोड से स्टूडेंट्स को करवाया जाए, कम क्लासेस लगें एंड सोशल डिस्टेंसिंग का ज़रूर ध्यान में रखा जाए, ठीक है। तो ऐसी चीज़ें, चीज़ों पे बहुत फोकस। देखो यहाँ पे बोला है in order to overcome such challenges in future the faculty should be adequately trained. जो फैकल्टी है उसे आईसीटी एंड ऑनलाइन टीचिंग के बारे में पूरी नॉलेज होनी चाहिए एंड 25% ऑफ सिलेबस जो है उन्हें ऑनलाइन अपना पूरा करवाना चाहिए और 75% सिलेबस अपना फेस टू फेस जो है वो कवर कराना चाहिए, ठीक है। तो ये थी एक इम्पॉर्टेंट अपडेट आपके लिए। पूरी पीडीएफ को ध्यान से पढ़िए अगर आप under graduate and post graduation के किसी भी प्रोग्राम से बिलोंग करते हैं तो। Hopefully you like that. Thank you.